नमस्कार मा की रसोई में आपका स्वागत्त है मैं मम्ता शेर्मा आज बनाने जा रहे हूँ भटूरे भटूरे बनाने के लिए हमें सामगरी चाहिए मैदा दो कप सूजी एक कप दही आधा कप बेकिंग पावडर एक से दो चम्मच नमक आधा चम्मच चीनी एक चम्मच तेल तलने वैं मोयन के लिए पानी आशक्तानों सामगरी सबसे पहले एक कटोरे में मैदा सूजी दही बेकिंग पावडर चीनी नमक तेल डालकर आटे में मिला दें थोड़ा थोड़ा गुनगुना पानी डालकर आटे को गूत लेंगे अब आटे पर तेल लगाएंगे ताकि पप्णी ना बनें अब धक्कन लगाकर 7-8 घंटे के लिए धक कर रख देंगे अब धक्कन उतारेंगे और आटे को दो बारा से गूत लेंगे हाथ पर तेल लगाकर आटे की लोईया बनाएंगे लोईयों को थोड़ा मोटा बनाएंगे पूड़ी की लोई से अब लोईयों को 5 मिनिट के लिए बना कर रख देंगे गैस जवाएंगे और कड़ाई में तेल डालकर गरम करेंगे अब हतेलियों पर तेल लगाएंगे और लोई को दोनों हतेलियों से दबाते विए भटूरे का आकार देंगे आप इनको चकले बेलन से बेल कर भी बना सकते हैं अब भटूरे को गरम तेल में डालेंगे और अलट पलट कर हलके सुनहरे रंका होने तक मध्यमाज पर तल लेंगे अब भटूरों को एक प्लेट में निकाल लेंगे भटूरे को हम पूरी से थोड़ा मोता बनाएंगे ऐसे ही सभी भटूरों को बनाएंगे अब एक प्लेट में छोलों के साथ गरमा गरम भटूरों को परोसेंगे हमारी ये रेसिपी आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में बताएं और यदि आपका कोई सवाल है तो उसको भी आप पूच सकते हैं अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें और हमारे चैनल की सदस्चता अवश्य लें यानि की सब्सक्राइब करें इस वीडि को आप हमारी बैवसाई मा की रसोई टोटनेट पर भी पढ़ सकते हैं तो फिर मिलते हैं एक और नए वेंजन के साथ धन्यवाद अबर प्रप्राइब करें